लेटस्ट कबरे पाने के लिए सस्क्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट कबरे सबसे पहले की कोशिश नहीं की गजरॉला में रहने वाले इसलाम के तीन बचे हैं बड़ा बेटा रेहान पांच आयान चार और बेटी एकर तीन वर्ष की है इसलाम ने रहान को दस दस रुपे के दो सिक्के दे कर दुकान से समान लेने भेजा था रहान के साथ आयान वा बेहन एकरा भी थी इन बच्चों से दस रुपे का एक सिक्का कहीं खो गया काफी देर तक भचे वापस नहीं लोटे तो इसलाम दुखान की तरफ गया और उसे मालूम हुआ कि बच्चों से 10 रुपे एक हो गए हैं जिसके बाद वह तीनों बच्चों को पीटे हुए घर लिया आया बिजली के पॉल से बांध कर की पिटाई इसलाम ने घर के बाहर लगे बिजली पॉल से तीनों बच्चों को रसी से बांध कर लड़का दिया और डंडे से पीटना शुरू कर दिया बच्चों के चीखने की आवाज सुनकर मुहले वाले मके पर जमा हो गए लोगों ने बच्चों को पीटने से मना किया तो इसलाम उन्हें धमकी देने लगा हिम्मत दिखाते हुए कुछ लोगों ने बच्चों को बचाया और रसी खोल कर नीचे उतारा बच्चों की मा जासमीन का कहना है कि बच्चे गलती करते हैं तो वे पिट्टे भी हैं हमारे बच्चे हैं, हम चाहें उन्हें जान से माच दें इससे किसी को क्या लेना देना है पुलिस को मामले की जानकारी नहीं गजरौला थाना एससाई ने बताया कि नगर के किसी भी महले में पिदा दुआरा बच्चों को पीटने की घटना की कोई जानकारी नहीं है यदि ऐसा हुआ तो जानकारी की जाएगी दोशी के खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी